नमस्कार दोस्तों, Getsuccess247 के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में लेके आ चुका हूं मैं सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसमें होंगे आपके इंडिया जीके के क्वेश्चंस, यानी कि इंडिया जीके में क्या होंगे आपके हिस्ट्री के क्वेश्चंस। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और बताइएगा आपके कितने सही होते हैं कितने गलत होते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना। तो चलिए आज के आपके पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं कि हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र नामक महान कृति जो सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक नियमों, कानूनों और प्रथाओं का एक विशेष कोश है, उसके लेखक कौन है? देखिए हिस्ट्री के क्वेश्चंस है, उनमें किताबों के क्वेश्चन यानी बुक्स के क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ से सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, पीवी काणे इसके लेखक है। ये बेसिकली संस्कृत के एक महान विद्वान थे जिनका जन्म हुआ था 1880 में और मृत्यु हुई थी 1972 में। चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करेंगे कि कहाँ से मिली एक मुद्रा पर तीन घड़ियाल तथा दो मछलियों का अंकन है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, देख के जवाब दीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। तो यहाँ से आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी वाला, चन्हुदड़ो। यहाँ से मिली एक मुद्रा पर तीन घड़ियाल तथा दो मछलियों का अंकन है। चन्हुदड़ो बेसिकली सिंधु नदी के बाएं तट पर स्थित था पहले के टाइम में। इसकी खोज कब की गई थी? 1931 में। किसके द्वारा? एनजी मजूमदार द्वारा। और और भी यहाँ के कुछ क्वेश्चंस है वो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ कि यहाँ पर मिली हुई ईंटों पर एक बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों का निशान है। तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, ये आपको सेंटेंस दे देंगे कि ये कहाँ मिले थे। और ये एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ से वृत्ताकार ईंटें मिली है। और क्या क्या मिला है यहाँ से? लिपस्टिक, काजल, कंगा, उस्तरा आदि के प्रमाण यहाँ से मिले हैं। और चन्हुदड़ो एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ पर मिट्टी की पकी हुई पाइप नुमा नालियों का प्रयोग किया गया था। तो पूरा डिटेल में थोड़ा सा आपको बता दिया है मैंने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं, सैंधव सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? सैंधव सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो दोस्तों ये करते थे पशुपति की पूजा। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करेंगे, ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करके जो पुरोहित यज्ञ संपन्न कराता था उसे क्या कहा जाता था? देखिए डिटेल के क्वेश्चन है और डीप क्वेश्चन है, ये आपको हर कहीं पे नहीं मिलेंगे। और इसी टाइप से अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो मुझे कमेंट करके बता देना। आज हिस्ट्री का लिया है, आने वाले दिनों में आपके ज्योग्राफी के, पॉलिटी के, इकोनॉमिक्स के सभी के क्वेश्चंस लूँगा जो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे। तो देखिए चौथे का आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, होता।
उसे क्या कहा जाता था? होता कहा जाता था। देखिए ऐसे क्वेश्चन आपको हर कहीं पे नहीं मिलने वाले हैं, तो इन्हें अटेंड जरूर करना। पांचवा क्वेश्चन के किसके शासनकाल में राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? किसके शासनकाल में किया गया था प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन? चार से पाँच सेकंड का टाइम ले लीजिए, सोचिए फिर जवाब दीजिए। तो देखिए पांचवें का आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी वाला, अजातशत्रु। अजातशत्रु का एक अन्य नाम भी है, कई बार एग्जाम में शायद वो भी आ जाए तो वो भी याद रखना, कुणिक, इसे कुणिक भी कहा जाता था। चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करेंगे, किस ग, अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब ने भारत से निष्कासित कर दिया था? किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब ने भारत से निष्कासित कर दिया था? तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, सर जॉन चाइल्ड को कर दिया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अहमद शाह अब्दाली द्वारा हिंदुस्तान पर प्रथम आक्रमण कब किया गया? दोस्तों अहमद शाह अब्दाली द्वारा हिंदुस्तान पर कुल सात आक्रमण किए गए थे। थोड़ा सा डिटेल में आपको यहाँ पे बता दूंगा। तो देखिए सातवें का आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी वाला। 1748 में पहला आक्रमण किया गया था। कहाँ किया गया था? पंजाब पर, और वो असफल रहा था। और सबसे लास्ट जो सातवां था वो कब किया गया था? वो मार्च 1767 में किया गया था। तो इस दौरान कुल सात आक्रमण किए गए थे अहमद शाह अब्दाली द्वारा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आठवां क्वेश्चन के बनारस की संधि कब संपन्न हुई? बनारस की संधि कब संपन्न हुई, यानी कि किस ईयर में हुई, यही बताना आपको। किन के बीच में हुई, अगर आपको वो भी पता है तो कमेंट में बताइए, और नहीं पता है तो कोई बात नहीं, मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। जो भी चीज़ आपको पता हो क्वेश्चन के बारे में वो आप कमेंट में लिख सकते हो, ताकि आपकी जीके अच्छी हो और जो दूसरा कमेंट देख रहा हो उसको भी कुछ नॉलेज मिल सके। तो देखिए आठवें का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सत्रह सौ तिहत्तर, सेवनटीन सेवेंटी थ्री के अंदर हुई थी बनारस की संधि। किन के मध्य हुई थी? अवध के जो नवाब थे शुजाउद्दौला और वारेन हेस्टिंग्स के बीच में ये संधि हुई थी, बनारस की संधि। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ? देखिए जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सभी अधिवेशन हैं उनमें से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है कि अधिवेशन कहाँ पे हुआ था, अध्यक्ष कौन थे, और कोई भी किसी टाइप का भी क्वेश्चन बन सकता है। कब हुआ था, डेट भी आपसे पूछ सकते हैं। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।
और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। इसकी जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसे फॉलो कर लो और सभी पीडीएफ मिल जाएगी, पहले की भी और इस वीडियो की भी। तो देखिए नौवे का आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, डब्ल्यू सी बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी डब्ल्यू सी बनर्जी ने। हुआ कहाँ पे था? बम्बई में। पूरा बता देता हूँ इसका, बम्बई में हुआ था। कब हुआ था? 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी, एटीन एटी फाइव के अंदर हुआ था। यह 28 दिसंबर से 31 दिसंबर तक चला था। तो आपको याद रखना है 28 दिसंबर को स्टार्ट हुआ था 1885 में। चलिए दसवें क्वेश्चन की यहाँ पे बात करेंगे। रविंद्रनाथ टैगोर ने किसके दौरान गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी? उस समय क्या चल रहा था, कौन सा सत्याग्रह या फिर कौन सा आंदोलन चल रहा था जिस समय रविंद्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी थी? कई बार एग्जाम में सीधा सा क्वेश्चन पूछते हैं कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी, ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है। तो देखिए दसवें का आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी, चंपारण सत्याग्रह। और चंपारण सत्याग्रह हुआ कब था? 1917 के अंदर। खेड़ा सत्याग्रह की यहाँ पे बात करें तो यह कब हुआ था? 1918 में। असहयोग आंदोलन की यहाँ पे बात करें तो यह कब हुआ था? 1920 में शुरू हुआ था। खिलाफत आंदोलन की यहाँ पे बात करें यह कब शुरू हुआ था? 1919 में ये शुरू हुआ था। तो जो चारों ऑप्शन थे डिटेल में यहाँ पे मैंने आपको बता दिए हैं। मेरे हिसाब से ये सभी क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। लिमिटेड क्वेश्चन है लेकिन अच्छे क्वेश्चन है और पूरी डिटेल में आपको बता रहा हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।